नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Dharma Sanmarg. सावन के महीने में कुछ ऐसी चीज़ें जो भूल कर भी किसी को ना दें, वरना शिव होंगे नाराज़। वैसे तो श्रावण माह शुरू होते ही भक्तों के अंदर शिव जी को एक लोटा जल अर्पित करने के लिए मन अंदर से ललायित हो जाता है, क्योंकि सबको पता है सावन के महीने में शिव जी पृथ्वी लोक पर रहते हैं और जब वो आपके पृथ्वी लोक पर है यानी शिवालय में है तो यकीनन शिव जी शिवालय में है, आप वहाँ जाते हैं तो आपकी सारी मनोकामना पूर्ण होती है। और शिव जी ठहरे भोले भाले, एक लोटा जल एक बिलपत्र से ही खुश हो जाते हैं। पर कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो भूल कर भी आप किसी को भी ना दें, वरना शिव होंगे नाराज़। तो वो कौन सी वस्तु है जो दान नहीं करना चाहिए?
हम देखते हैं कि कोई हमसे हमारे पड़ोसी हैं, कुछ लेने के लिए, निजी इस्तेमाल करने के लिए कुछ चीज़ें मांगने के लिए चले आते हैं कि भाई शादी ब्याह में देना है, जाना है, ये कपड़े दे दो। आपके अब सगाई की अंगूठी है, आपकी मंगलसूत्र है, आपका मांग टीका है, आपकी नथ है, आपकी चुन्नी है, घाघरा चोली है, कुछ भी हो सकता है। तो क्या सच में किसी के साथ इन चीज़ों को शेयर करना चाहिए? आज हम आपको बहुत सारी ऐसी बातें बताएंगे। सबसे पहले बात आता है दही का। देखिए, दही जिसे हम शुक्र से जोड़ते हैं और माँ लक्ष्मी को मनाने का सबसे आसान, जीवन में सुख संपत्ति वैभव पाने का उपाय दही से ही किया जाता है। और ऐसे में दही तो भूल कर भी किसी को ना दें। दूध, दूध भी किसी को नहीं देना चाहिए। सुबह हो, दोपहर हो या शाम हो, अक्सर लोग मांगने आ ही जाते हैं और बहुत बार तो ऐसे पड़ोसी मिल जाएंगे जो बिना मांगे उनका आ, काम ही नहीं चलता। तो ऐसे में कुछ चीज़ें हैं जो कभी किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये चीज़ें जाने अनजाने आपके घर से लक्ष्मी आपके घर से चली जाती है, आपको पता भी नहीं चलता और कुछ चीज़ें जीवन में बहुत परेशानियां ला भी देती है। देखिए, प्याज, प्याज भी कहा जाता है कि किसी को नहीं देना चाहिए, क्योंकि प्याज आपने देखा होगा जब किसी बच्चे को नज़र लग जाती है तो प्याज के छिलका, लहसुन का छिलका वगैरह से नज़र उतारा जाता है, अगर बहुत जोर नज़र लग गई है तो। तो ये चीज़ें किसी को नहीं दिए जाते। वैसे तो नमक भी किसी को उधार नहीं देना चाहिए, आपको देना भी है तो कुछ न कुछ उनसे पैसे ले लें तभी दें। आप एक रुपये का सिक्का ही ले लें पर तभी दें। और हाथों हाथ तो नमक कभी किसी को ना दें, संबंध बिगड़ते भी हैं और नमक वैसे भी ज़मीन में भी नहीं गिराना चाहिए, आपको तो पता ही होगा। तो नमक के बहुत सारे चीज़ें ऐसी हैं जो भूल कर भी आपको नहीं करना चाहिए। अमावस्या के दिन तो पैसे किसी को भी मत दें, चाहे आपका कितना भी वो करीबी क्यों ना हो। और आप अपने शादी विवाह या आपका इंगेजमेंट के से संबंधित कोई भी वस्तु कपड़े हो, ज्वेलरी हो, आपके जूते हो, सैंडल हो, चूड़ी हो, कोई भी चीज़ किसी को मत दीजिए। तो अमावस्या के दिन आप किसी को भी पैसे मत दीजिए, नहीं तो वापस नहीं आएंगे। भद्रा के समय भी नहीं देना चाहिए, रविवार के दिन भी धन किसी को नहीं देना चाहिए और शाम के समय तो भूल कर भी पैसे किसी को मत दीजिए, नहीं तो लक्ष्मी जाएगी और आपको फिर दिक्कतें आ जाएंगी। मंगलवार के दिन कभी भी भूल कर भी किसी को कर्ज ना दें। वैसे तो धन के मामलों में बहुत संभल के रहना चाहिए और बुधवार के भी दिन किसी को पैसे नहीं दिए जाते, लेकिन मंगलवार के दिन कर्ज देने से बचिए, नहीं तो ये कर्जा अगर गया, एक बार किसी के पास पैसा चला गया तो वापस नहीं मिलेगा। तो कुछ चीज़ें ऐसी है जो आपको ध्यान रखना चाहिए ताकि माँ लक्ष्मी की कृपा आप पर बरसती रहे, क्योंकि लक्ष्मी चंचल।
इसके साथ ही को नहीं देना चाहिए, वरना माँ लक्ष्मी आपका साथ छोड़ सकती हैं। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं महिलाओं से, क्योंकि महिलाएं कोमल हृदय की होती हैं और बहुत जल्दी दूसरों की बातों में आ जाती हैं। दोस्तों, किसी भी महिला को भूल कर भी अपने पैर की बिछुआ, जो आप पैर की उंगलियों में पहनती हैं, बिछिया जिसे भी कहते हैं, कम से कम पहनी हुई बिछिया कभी किसी को मत दीजिएगा, वरना आपके लिए ये बहुत ही विनाशकारी साबित हो सकता है। आप नई दे सकती हैं, पर अपना पहना हुआ अपनी बहन को, माँ को, ननद को, किसी को भी ना दें। इस बात का हमेशा ही ध्यान रखिएगा। दोस्तों, दूसरी बात है सिंदूर। हमारी बहुत सारी माताएं बहनें क्या करती हैं, एक ही किया से, जिसे हम सिंदूर रखने के डिब्बा को किया भी कहते हैं, तो उससे ही बहुत कोई सिंदूर एक साथ ले लेती हैं, शेयर करती हैं। नहीं, आप क्या अपने पति को शेयर कर सकती हैं? नहीं ना। फिर सिंदूर को क्यों शेयर करना? आप ये भी शेयर ना करें, बल्कि एक नया डिब्बा रखें जो दूसरों के लिए ही होना चाहिए। आप ऐसा ही करिए, आपके लिए अच्छा रहेगा। दोस्तों, चलिए अब हम अपने मूल टॉपिक पर आते हैं। वो कौन सी ऐसी चीज़ है जो कभी किसी को नहीं देनी चाहिए? सबसे पहली है, आप जिस पेन को यूज करते हैं लिखने के लिए, साइन करने के लिए, उस पेन को कभी किसी को ना दें। आप एक्स्ट्रा पेन रखें, उसे दें, पर अपना, अपने लिए जो खुद आप पेन यूज करते हैं उसे मत दीजिए, वरना आर्थिक रूप से परेशानियां आपके जीवन में आ सकती है। दोस्तों, कहते हैं किसी और की घड़ी पहनने से आपके प्रोफेशनल लाइफ में कहीं ना कहीं आर्थिक नुकसान हो सकता है। तो आगे से याद रखिएगा, आप घड़ी खुद की पहने वरना ना पहने, पर किसी और की मत पहनिएगा, ये भी आपके लिए शुभ नहीं होगा। अक्सर लोग क्या करते हैं, धूमधाम से शादी तो करते हैं, लोन भी लेते हैं और कर्ज में डूब जाते हैं। लेकिन ये तो ठीक है, लोग बाद में धीरे-धीरे कर्ज उतारते हैं, पर सगाई की जो अंगूठी होती है उसे कभी भी कर्ज के पैसे से मत लीजिएगा, ये अच्छा नहीं माना जाता। आप जितने भी पैसे आपके पास हैं, आप अपनी पैसे से ही उस अंगूठी को खरीदिए, कर्ज के पैसे से मत लीजिए। दोस्तों, कहते हैं साबुन।
जो हमारी स्किन सेहत से इनका सीधा संबंध होता है, किसी और का यूज किया हुआ साबुन आप इस्तेमाल मत कीजिए, वरना गंभीर बीमारियाँ होने का भी यहाँ पर चांस बना रहता है। तौलिया, बैक्टीरिया फंगस बहुत कुछ होते हैं और अपना तौलिया तो कभी किसी से शेयर ही मत कीजिए, क्योंकि दूसरों के शरीर में क्या है नहीं है वो आपके पास आ सकता है। इसलिए घर में भी एक नियम बना ले, सब कोई अपना अपना तौलिया यूज करे, ये ज़्यादा बेहतर रहेगा। रेजर, अभी तो बहुत सारी बीमारियाँ फैल रही हैं, तो ऐसे में रेजर कभी-कभी क्या होता है, आप सेव करते हैं, आपकी थोड़ी सी स्किन कट गई, ब्लड आ गया, वो रेजर में लग गया। अब किसी और को क्या बीमारियाँ हैं और उसका अगर आपके पास आ गया तो मुश्किल बढ़ेगी। इसलिए अपना रेजर खुद यूज कीजिए, किसी दूसरे को भूल कर भी मत दीजिए। दोस्तों, कहते हैं नेल पॉलिश जो आप लगाती हैं नाखून में या फिर लिप बाम, अगर उंगली से लेकर लगाती हैं तो ठीक है, वरना ओठों से ओठों में लगाने का सिस्टम अगर आप खुद अपने ओठों में खुद से लगाती हैं तो वो वाला किसी और को मत दें, ये अच्छी बात नहीं होती है। अगर हम असली मुद्दे पे आएँ तो महिलाएँ कभी भी भूल कर भी रात में दही किसी को भी ना दें। अगर आप किसी को दही देती हैं तो आपके घर से लक्ष्मी माता बहुत जल्दी रुष्ट हो सकती हैं। इस बात का हमेशा ध्यान रखिएगा। दही देने से माँ लक्ष्मी आपसे नाराज़ हो जाती हैं और फिर लाख प्रयास करने के बाद भी आपके घर में बहुत मुश्किल से ही आएंगी। दोस्तों, शनिवार के दिन चांदी के आभूषण खरीदकर किसी को भी उपहार में नहीं देना चाहिए। ऐसा करने से आप कर्जदार बन जाते हैं, यानी आप कर्ज में फंस सकते हैं। याद रखिए, शनिवार के दिन सफ़ेद मोती खरीद कर अगर किसी को भेंट करते हैं तो फिर दुर्घटना के भी योग बन जाते हैं। तो याद रखिएगा, शनिवार के दिन चांदी सफ़ेद मोती खरीदिए, पर खुद के लिए। वैसे शनिवार को सोना खरीदना अच्छा होता है, चांदी खरीदना शुभ नहीं होता, इस बात का हमेशा ध्यान रखिएगा। शनिवार के दिन तांबे के बर्तन दान करने से घाटे होने लगते हैं व्यापार में, खास ख्याल रखिएगा इस बात का आप। और शनिवार के दिन चमेली के तेल या फिर इत्र किसी को भेंट करने से बीमारियां परेशान करती हैं। दोस्तों, गणेश जी और लक्ष्मी जी की तस्वीर, मूर्तियां लोग अक्सर क्या करते हैं, गिफ्ट में दे देते हैं। नहीं, ये गलत है। गणेश जी जो आपके घर में खुशियों को लाते हैं, माँ लक्ष्मी जो धन की बरसात करती हैं, अगर आप किसी को गिफ्ट में दे देंगे तो भला आपके पास क्या बचेगा। इसलिए आगे से ध्यान रखिएगा और दोबारा सोचिएगा ज़रूर कि लक्ष्मी जी को आप कैसे किसी को दे सकते हैं। कहते हैं सोना और चांदी अगर आपके बहुत करीबी हैं कोई तभी गिफ्ट दें, वरना दूसरों को ना दें तो अच्छा है।
रुमाल जो आमतौर पर हम सभी यूज करते हैं, किसी को भी रुमाल गिफ्ट में नहीं करना चाहिए, नहीं देना चाहिए। कहते हैं ऐसा करने से आपके रिश्ते कमज़ोर होते हैं। जूते, चप्पल, ये सभी चीज़ें किसी को भी गिफ्ट में ना दें और ना ही किसी से लें, रिश्ते खराब होंगे आपके। अगर आपको किसी को देना है तो कुछ पैसे ले लें, दस, बीस, पचास, जैसी आपकी इच्छा है कुछ ज़रूर ले लीजिए। तो दोस्तों, इन छोटी-छोटी जानकारियों से आप अपने जीवन को खुशहाल बना सकते हैं। हम आपसे विदा लेते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हर हर महादेव।